नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बात करने वाले हैं Burger King इंडिया लिमिटेड के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि जिस तरीके की रिकवरी और तेज़ी और गिरावट स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को देखने को मिल रही है, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ समझने वाली है। फिलहाल में अगर बात करें तो दो दिन का जो गिरावट का सिलसिला था वो स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को थमता हुआ नजर आया। कहने का मतलब ये है कि लगभग एक सौ इक्यावन के आसपास ओपन होने के बाद में स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को गिरावट तो देखने को मिली, बट उसके बाद में जो रिकवरी हुई है वो काफ़ी अच्छी रिकवरी थी। कहने का मतलब ये है कि लगभग एक सौ तिहत्तर रुपये के आसपास जाने के बाद में स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को जब टोटल मार्केट के अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली तभी ये स्टॉक्स जो है हम लोगों को गिरता हुआ नजर आया। बट ओवरऑल अगर सिचुएशन आप देखने की कोशिश करेंगे तो पॉजिटिव कही जा सकती है। तो हो सकता है कि स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को और भी ऊपर के चार्ट पैटर्न बनते हुए नजर आए। दोस्तों आप जानते हैं कि बाजार के अंदर करेक्शंस और रिकवरी ये तो एक मार्केट का आप ये मान के चल सकते हैं कि एक आभूषण है। तो अब अगर बाजार गिरा है तो रिकवर भी आपको जो है जल्दी ही होता हुआ नजर आएगा। तो थोड़ा सा अगर आप स्टॉक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से समझने की कोशिश करेंगे तो कंपनी फिलहाल में जो है किस तरीके की है, बिजनेस किस तरीके के हैं, तो ये सारी चीज़ों पर अगर आप फोकस करने की कोशिश करेंगे तो आप अच्छा पैसा कमा पाएंगे। दोस्तों थोड़ा सा अगर आप इस चीज़ को ऑब्जर्व कर ले कि जैसे कि राकेश झुनझुनवाला हैं, उन्होंने कभी भी जो है स्टॉक्स की चाल को या फिर इन प्राइस पैटर्न को, इन चीज़ों को देखने की कोशिश नहीं की। उन्होंने समझा कि वाकई में क्या कंपनी के फंडामेंटल्स इस तरीके के हैं, क्या ये लॉन्ग टर्म में मुझे पैसा कमा के देगी नहीं देगी, ये चीज़ समझने की कोशिश की है। तो आज उनके पास में अच्छा खासा पैसा जो है फिलहाल की डेट में हम लोगों के सामने दिखाई दे रहा है। तो अभी क्या है कि अगर कंपनी के बारे में बात करें तो कंपनी ठीक ठाक है, वैल्यूएशंस भी ठीक ठाक है और सेल ग्रोथ भी हम लोगों को ठीक ठाक दिखाई दे रही है। तो अगर यही सब कुछ रहा तो आने वाले लगभग पाँच सालों के दौरान ये प्राइस कम से कम मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ से तीन गुना हो जाना चाहिए। तो लगभग साढ़े चार सौ पाँच सौ रुपये के आसपास तक अगर ये तीन गुना हो जाता है तो अच्छा खासा जो है नीचे के लेवल से रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। बट दोस्तों क्या होता है कि प्राइस तो आपको जो है मूव करता हुआ नज़र आ जाए, बट इसके पीछे जो है एफ आई एस हो गए, प्रमोटर्स हो गए, डी I S हो गए, वो कई बार क्या होता है कि बहुत बड़ी गहरी चाल खेल देते हैं। वो खेल इसलिए जाते हैं कि जब उन्हें लगता है कि बहुत सारे लोग जो है किसी स्टॉक्स के अंदर खरीदारी करने की योजना बना रहे हैं और सोच रहे हैं कि भाई स्टॉक्स को हम खरीदेंगे, लंबे समय के लिए होल्ड करेंगे, तो वो क्या काम करते हैं कि उस स्टॉक्स के अंदर बिकवाली शुरू कर देते हैं और स्टॉक्स को एक ऐसे नीचे प्राइस पर ले जाकर खड़ा कर देते हैं। तब वहाँ रिटेल इन्वेस्टर्स या बड़े-बड़े दिग्गज जो हैं म्यूचुअल फंड्स हैं वो खरीदारी करने के बारे में सोचते नहीं हैं और ख़ुद अपना माल उसके अंदर डालकर और अच्छे खासे मोमेंटम, अच्छे खासे प्राइस पर जो है खड़ा कर देते हैं। तो दोस्तों फिलहाल में क्या है कि आपको यही सोच के साथ में इस मार्केट के अंदर, इस शेयर के अंदर काम करना है कि अगर स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को गिरावट भी देखने को मिलती है तो आपको सिर्फ क्या काम करना है, इसके फाइनेंशियल चेक करते जाना है, आगे क्वार्टरली रिजल्ट्स किस तरीके के आएंगे, अगर अच्छे खासे आते हैं तो आपको जो है इसके अंदर एंट्री लेने में कोई दिक्कत नहीं है। हो सकता है मैं कहना, मैं फिर भी कह रहा हूँ, जिस तरीके से यूके के अंदर हम लोगों को कंडीशन देखने को मिल रही है तो अभी एक बहाना है, अभी अभी बहाना है कि अभी क्या है कि लॉकडाउन लग सकता है, तो ये सारी चीज़ें निकल के आ रही हैं कि लॉकडाउन लगेगा तो फिर वापस में क्या है कि कंपनी को नुकसान होगा, क्वार्टरली रिजल्ट में और भी घाटा देखने को मिलेगा, तो स्टॉक्स के अंदर क्या होगा, गिरावट देखने को मिलेगी। जो लोग साठ रुपये के लेवल पे सोच रहे हैं कि भाई हम यहाँ से जो है दस गुना पैसा कर लेंगे, तो क्या है कि उनको उनकी सोच को जो है F I S D I S promoter जो है धूल में मिलाकर रख सक, रख सकते हैं। तो ये चीज़ जो है थोड़ी सी सोचने वाली बात है कि अगर ये वापस साठ रुपये पे आपको जाता हुआ दिखाई दिया स्टॉक्स, तो क्या है कि उन्हें माल निकालने पे मजबूर हो जाएंगे। वे सोचेंगे कि भाई अब तो हमें कुछ मिला ही नहीं है, और काफ़ी दिनों तक जो है लगभग सौ रुपये की रेंज के आसपास तक घूमते रहने के बाद भी एकदम से अगर इन्होंने स्टॉक्स को उठाकर लगभग दो सौ ढाई सौ के आसपास पहुंचा दिया तो आप वहाँ सिर्फ सोचते रह जाएंगे। तो ये चीज़ क्या है कि आपको टाइम टू टाइम जो है इस कंपनी के बारे में एनालिसिस करने के बाद ही पता चलेगी कि वाकई में क्या ये स्टॉक्स जो है अच्छे खासे रिटर्न्स हम लोगों को कमा के देगा भी या नहीं, या फिर यहीं इसी प्राइस के आसपास आपको मूव करता हुआ नजर आता है। तो सबसे पहली बात तो एक पॉजिटिव चीज़ जो हमें इस कंपनी के अंदर देखने को मिली है वो ये मिली है कि जिस तरीके से बाज़ार के अंदर हम लोगों को करेक्शन देखने को मिला है, तो हो सकता था प्रमोटर्स जिन्होंने अच्छा खासा माल इसके अंदर लेकर रखा हुआ है, एफ आई एस जो अच्छी खासी होल्डिंग इसके अंदर बनाए हुए हैं, डी I S ने अच्छा खासा माल नीचे के लेवल पर खरीदा हुआ है, तो वो क्या काम कर सकते थे, बिकवाली कर सकते थे। बट अभी उन्होंने बिकवाली नहीं की है, क्योंकि क्या है कि स्टॉक्स को हो सकता है कि वो ऊपर के लेवल पर ले जाने के बाद में अपना माल निकालने की कोशिश करें। तो यही सारी चीज़ें होती हैं। अभी फ़िलहाल में पॉजिटिव उनका जो है माइंडसेट दिखाई दे रहा है इस कंपनी के अंदर, तो माल निकालना नहीं सोच रहे हैं। तो क्या है कि आपको इसी के हिसाब से जो है इस कंपनी के अंदर बने रहना चाहिए फ़िलहाल। तो मेरा प्रोस्पेक्टस यही है। बट दोस्तों दूसरा नज़रिया अगर आप देखने की कोशिश करेंगे तो फ़िलहाल में जो कोरोना वायरस कोविड की सिचुएशन चल रही है इस समय, वो सिर्फ यही दिखा रही है कि अभी फ़िलहाल में क्या है कि ब्रिटेन के अंदर हम लोगों को थोड़ा सा दिक्कत जो है इस मामले में आती हुई नज़र आ रही है। तो कहीं ना कहीं अगर ये दिक्कतें जो है बढ़ती हुई चली गई तो वहाँ जब लॉकडाउन जैसी स्थिति लगेगी तो अब Burger King इंडिया ऐसा तो है नहीं कि बस सिर्फ इंडिया के अंदर ही जो है इसका बिजनेस चल रहा है, तो इसका बिजनेस तो जो है यूके के अंदर भी चल रहा है, अमेरिका के अंदर भी चल रहा है, और भी काफ़ी सारे देश हैं उनके अंदर चल रहा है। तो क्या है कि बिजनेस को स्लो डाउन मिलता हुआ नजर आएगा, बिजनेस ठप होगा तो क्या होगा कि प्रॉफिट के अंदर हम लोगों को लॉस देखने को मिलेगा, और अगर लॉस देखने को मिलेगा तो जो क्वार्टरली रिजल्ट आएंगे, अब देखो क्या है कि कंपनी तो ओवरऑल अपना सेंटीमेंट जिस तरीके से क्वार्टरली रिजल्ट के दौरान रखती है, तो जिस तरीके से वो क्या होगा फिर नेगेटिव रखना पड़ेगा, तो फिर क्या है स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को टाइम टू टाइम गिरावट देखने को मिलेगी। तो ये चीज़ें क्या है कि थोड़ा सा आपको ऑब्जर्व करने वाली बात है। अभी फ़िलहाल में स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को ठीक मोमेंटम देखने को मिल रहा है, जब तक ठीक मोमेंटम है तब तक तो हम इसके अंदर पैसा कमा लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट जब इसके अंदर हम लोगों को थोड़ी बहुत भी फाइनेंशियल दिक्कत आगे आने वाले दिनों के अंदर दिखाई दी, तो आप जानते ही हैं कि आपने इसके फाइनेंशियल रिजल्ट अगर नहीं देखे हैं तो आप जाकर देख सकते हैं। तो उसमें क्या है कि आपको क्वार्टरली रिजल्ट्स के अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रही है, वो भी कंटिन्यूसली। तो क्या है कि ये एक चिंता का सबक हो सकती है लॉन्ग टर्म के हिसाब से।
तो ये सारी चीज़ें आपको जो है थोड़ा सा ऑब्जर्व करके चलना है। वैसे कंपनी के अंदर कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है, बट अगर आप सोचते हैं कि चलो ठीक है भाई, काफ़ी सारे लोग हैं सोच रहे हैं कि स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को ख़रीदारी करनी चाहिए, तो मेरा कहने का मतलब यही है कि जितनी आप ख़रीदारी करने की सोच रहे हैं आप उसका दसवां हिस्सा खरीदिए ना, तो आप हमेशा जीत में रहेंगे। आप सोच रहे हैं कि भाई मुझे यहाँ पे हंड्रेड शेयर्स खरीदने हैं तो दस शेयर्स खरीद लीजिएगा। अब देखिएगा ना, तब मोमेंटम आपको जो है इसके अंदर देखने को मिलेगा। धीरे धीरे करके जब आपको लगेगा कि हाँ भाई ठीक ठाक हम लोगों को इसके अंदर जो है चाल देखने को मिल रही है, तो आप अपनी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो क्या है कि आपको इसी तरीके से पैसे कमाने हैं, लगातार जो है आपको थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी के साथ में ही आगे बढ़ते रहना है। लॉन्ग टर्म के हिसाब से जो है आप बढ़ेंगे तो अच्छा खासा मोमेंटम आप देख सकते हैं। फिलहाल में लिस्टिंग की बात करें तो एक सौ आठ के आसपास आपको इसके अंदर होती हुई नजर आई है। अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिला दो सौ तेरह रुपये के आसपास तक। वापस से हम लोगों को इसके अंदर गिरावट देखने को मिली है, वो भी लगभग एक सौ पैंतालीस रुपये के आसपास तक। उसके बाद में जो तेज़ी देखने को मिली है लगभग एक सौ तिहत्तर रुपये के आसपास तक ये स्टॉक्स आपको जाता हुआ दिखाई दिया है। अब तक तीन चार दिन, चार पाँच दिन का जो भी था सब कच्चा चिट्ठा हमने इसका आपके सामने खोल ही दिया है। फिलहाल में अगर हम इसकी डिलीवरी सिचुएशंस की देखने की कोशिश करें तो लगभग सत्रह परसेंट के आसपास डिलीवरी उठाई गई है, तो कोई खास डिलीवरी नहीं कह सकते। सत्रह परसेंट, अठारह परसेंट, बीस परसेंट के आसपास जो डिलीवरी उठाई गई है। अब एक बात ये भी मान के चल सकते हैं कि बाज़ार गिर रहा था तो चलो ठीक है, सब लोग घबराए हुए थे और इसके अंदर माल नहीं उठा रहे थे, तो एक कारण ये भी हो सकता है। बट वो तो टाइम के अकॉर्डिंग देखने को पता चलेगा। जिस तरीके से अगले इसके रिजल्ट हम लोगों के सामने आते हुए नजर आएंगे तब पता चलेगा कि क्या इस कंपनी के अंदर परफॉर्मेंस, किस तरीके की परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाली है। फिलहाल में दोस्तों अगर कंपनी के बारे में आप थोड़ा बहुत जानते हैं तो आप गूगल पे जाकर इसके कंपनी के बारे में अच्छी तरीके से पढ़ सकते हैं। काफ़ी सारे देशों के अंदर जो है ये अपना बिजनेस सेटअप कर चुकी है और खाली ऐसा नहीं है कि बिजनेस सेटअप हो गया तो अब कुछ नहीं हो रहा है। लगातार जो देश ऐसे हैं जिनके अंदर Burger King इंडिया का नाम भी नहीं, Burger King का नाम नहीं है, तो वहाँ क्या है, वहाँ भी ये अपना बिजनेस सेटअप कर रही है। फिलहाल में अगर बात करें तो Burger King के बारे में, जैसे कि अमेरि-, ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो है ये दूसरे नाम से जानी जाती है, तो अच्छा खासा बिजनेस जो है इसका ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी चल रहा है। तो दोस्तों फिलहाल तो यही है, अच्छा खासा बिजनेस सेटअप जो है कर लिया है, तो अच्छा खासा मोमेंटम भी आपको स्टॉक्स के अंदर ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न बनते हुए नजर आ सकते हैं। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल SUBSCRIBE करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.